सऊदी अरब जहां की धरती रेतीली है, यहां तेल तो भारी मात्रा में है, जिसकी वजह से यह देश अमीर भी बना है, लेकिन यहाँ पानी की भारी कमी है, या यूं कहें कि इस देश में पीने लायक पानी है ही नहीं। यहाँ न एक भी नदी है, न यहाँ झील है। सोना तो है लेकिन पानी नहीं। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर सऊदी अरब पीने के लिए पानी कहाँ से लाता है? तो चलिए इसके पीछे की हैरान करने वाली सच्चाई जान लेते हैं। इस देश की महज एक फीसदी जमीन ही खेती के लायक है और उसमें भी कुछ कुछ सब्जियां ही उगाई जाती थी, लेकिन पानी की कमी के चलते बाद में उसे ये बंद करनी पड़ी। सऊदी को अपना खाने पीने का सारा सामान विदेशों से ही खरीदना पड़ता है। सऊदी अरब के पास अब भूमिगत जल थोड़ा बहुत ही बचा है और वो भी बहुत नीचे है, लेकिन कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में वो भी पूरी तरह खत्म हो जाएगा। पहले यहाँ पानी के बहुत सारे कुएं थे जिनका इस्तेमाल हजारों सालों से होता आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई इसका नतीजा ये हुआ कि धीरे धीरे कुओं की गहराई बढ़ती गई और कुछ ही सालों में कुएं पूरी तरह सूख गए। यहाँ बारिश तो साल में एक या दो दिन ही होती है और वो भी तूफान के साथ। ऐसे में उस पानी को संचित करना संभव है। यहाँ समुद्र के पानी को पीने लायक बनाया जाता है। वैसे तो समुद्र के पानी में नमक की मात्रा ज्यादा होती है, इसलिए डिसालिनेशन यानी विलवणीकरण के द्वारा समुद्र के पानी से नमक को अलग किया जाता है और तब जाकर वह पीने लायक बनता है।
This video uploaded by Factvolt.